नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आलू के फायदे और नुकसान से जुड़ी हुई जानकारियों को आज हम सभी अपने इस एपिसोड में सुनेंगे। आलू सबसे आम और महत्वपूर्ण भोजन स्रोतों में से एक है और अपने स्वास्थ्य लाभ के कारण यह पूरे विश्व में एक प्रमुख आहार के रूप में उपयोग किया जाता है। आलू सबसे ज़्यादा एंडीज, पेरू, बोलीविया में पाया जाता है। आलू पहली बार सात हज़ार वर्ष पहले मध्य अमेरिकी और दक्षिण अमेरिकी क्षेत्रों में उगाए गए थे। इनका वैज्ञानिक नाम है सोलन ट्यूबरोसम। आलू खाने में तो स्वादिष्ट होता है, इनमें कई औषधीय गुण भी होते हैं। आलू पौष्टिक तत्वों से भरा होता है। आलू में सबसे अधिक मात्रा में स्टार्च पाया जाता है। आलू में पोटेशियम और विटामिन ए, इसके साथ साथ सी भी पर्याप्त मात्रा में होता है। इसके अलावा आलू में मैग्नीशियम, फास्फोरस, आयरन और जिंक भी होता है। आलू के कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन ग्लूकोज और अमीनो एसिड में बदलकर शरीर को तुरंत शक्ति देते हैं। इसके अलावा आलू में कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट भी पाए जाते हैं जो फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से शरीर की रक्षा करते हैं। आइए जानते हैं आलू के फायदों के बारे में। आलू के फायदे सबसे पहले वजन बढ़ाने के लिए। आलू मुख्य रूप से कार्बोहाइड्रेट से बने होते हैं और इसमें बहुत कम मात्रा में प्रोटीन होता है। यह उन दुबले या पतले लोगों के लिए एक आदर्श भोजन है जो वजन बढ़ाना चाहते हैं। आलू में विटामिन सी और विटामिन बी मौजूद होते हैं जो कार्बोहाइड्रेट के समुचित अवशोषण में भी मदद करते हैं। यह एक कारण है कि आलू सुमो पहलवानों के भोजन का एक बड़ा हिस्सा होता है। उबले आलू के फायदे हैं पाचन तंत्र में सहायक। जी हाँ, आलू में मुख्य रूप से कार्बोहाइड्रेट होता है, इसीलिए ये पाचन को आसान बनाते हैं। इसका यह गुण उन बच्चों के लिए या उन लोगों के लिए एक अच्छा माना जाता है जो कठोर भोजन को पचा नहीं पाते हैं, लेकिन उन्हें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। हालांकि याद रखें कि नियमित रूप से अधिक आलू खाने से समय के साथ एसिडिटी हो सकती है। कच्चे और ठंडे आलू में उबले हुए या अधिक गर्म आलू की बजाय फाइबर की मात्रा काफ़ी मात्रा में होती है। इससे पोस्टलेटिक गति और गैस्ट्रिक रस का स्राव होता है जो पाचन को आसान बनाता है और कब्ज जैसी परिस्थितियों को रोकता है और शरीर को कोलोरेक्टल कैंसर जैसी गंभीर स्थिति से बचाता है। त्वचा पर है आलू लगाने के फायदे। जी हाँ, विटामिन सी और बी कॉम्प्लेक्स के साथ साथ पोटेशियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस और जिंक जैसे खनिज त्वचा के लिए अच्छे होते हैं।
इसके अलावा कच्चे आलू का गुदा शहद के साथ मिक्स करके त्वचा और चेहरे के लिए अच्छे से काम कर सकता है। यह त्वचा पर मुहासों और निशानों का इलाज करने में भी मदद करता है। यदि इसके गूदे को जलने पर बाहरी रूप से लगाया जाए तो यह त्वरित राहत और तेज़ी से चिकित्सा प्रदान करता है। आलू के टुकड़े कोमलता और साफ त्वचा के लिए बहुत खास हैं, खासकर कोहनी के आसपास और हाथों के पीछे। आलू के गुण बचाएँ स्कर्वी से। जी हाँ, आलू में मौजूद विटामिन सी स्कर्वी रोग को रोकने में मदद कर सकता है, जो विटामिन सी की कमी के कारण होता है। यह फटे हुए होंठ, रक्तस्राव, मसूड़ों और वायरल संक्रमण के लिए भी उपयोगी है। आलू के रस के फायदे गठिया रोग में भी बेहद ही महत्वपूर्ण होते हैं। जी हाँ, आलू में मौजूद कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे विटामिन गठिया से राहत प्रदान करने में सहायता करते हैं। इसके अलावा उबलते आलू से प्राप्त पानी गठिया के दर्द और सूजन को राहत देता है। हालांकि उच्च स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट सामग्री के कारण यह शरीर के वजन को बढ़ाता है, जिससे संधिशोथ के लोगों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। इसीलिए इसका सेवन किए बिना भी एक सहायक के रूप में उपयोग करना चाहिए। आलू के लाभ सूजन प्रभाव। आलू के मुख्य लाभों में से एक है कि ये सूजन को प्रभावित करता है। जी हाँ, सूजन प्रभावी लोगों को इसका इस्तेमाल करना चाहिए। आलू दोनों आंतरिक और बाहरी सूजन को कम करने में बहुत प्रभावी है, क्योंकि यह नरम है तो इसे पचाना आसान होता है और इसके अलावा इसमें मौजूद विटामिन सी, पोटेशियम और विटामिन बी सिक्स आंतों और पाचन तंत्र की किसी भी सूजन को राहत देते हैं। यह मुख के अल्सर वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा आहार तत्व है। जो लोग गठिया और गाउट से पीड़ित हैं वो सूजन को कम करने वाले प्रभाव के लिए आलू का उपयोग कर सकते हैं। आलू के औषधीय गुण आपको कैंसर से भी बचाते हैं। जी हाँ, कुछ प्रकार के आलू विशेष रूप से लाल और भूरे रंग वाले फ्लेवोनॉइड एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन ए होते हैं, जो कई प्रकार के कैंसर के खिलाफ आपकी रक्षा कर सकते हैं। इसके अलावा कृषि अनुसंधान सेवा में किए गए शोध से पता चला है कि आलू में एक क्वेक्सेटिन नामक यौगिक होता है, जो कि कैंसर और एंटी ट्यूमर गुणों में प्रभावी होता है। अंत में विटामिन ए और सी के उच्च स्तर में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जो कैंसर के विनाशकारी प्रभाव से आपके शरीर को सुरक्षित कर सकते हैं।
इसके अलावा आप अपने रक्तचाप को भी कम कर सकते हैं आलू के द्वारा। उच्च रक्तचाप कई कारणों से हो सकता है, जिनमें मधुमेह, तनाव, अपच, पोषक तत्व संतुलन, खाद्य सामग्री इत्यादि शामिल हैं। सौभाग्य से आलू इसके कई संभावित कारणों को कम कर सकता है। तनाव के कारण उच्च रक्तचाप को राहत देने के लिए आलू का उपयोग किया जा सकता है। इसमें मौजूद विटामिन सी और फाइबर की प्रचुर मात्रा के कारण यह अपच का इलाज भी कर सकता है। लेकिन यदि उच्च रक्तचाप मधुमेह का नतीजा है तो उन्हें इसके सेवन से बचना चाहिए। इसमें मौजूद फाइबर कोलेस्ट्रॉल को कम करने में सहायक होता है, जिससे शरीर में इंसुलिन के कामकाज में सुधार होता है, जो रक्तचाप को कम करने में सहायक होता है। इसके अलावा आलू में पाए गए पोटेशियम प्रति सेवारत प्रतिदिन की आवश्यकता का 46 परसेंट रक्तचाप को कम करता है, क्योंकि पोटेशियम एक वैदोडिलेटर के रूप में कार्य करता है। आलू के सेवन से आप मस्तिष्क के लिए भी अच्छी चीज़ें दे सकते हैं। मस्तिष्क का उचित काम ग्लूकोज स्तर, ऑक्सीजन की आपूर्ति, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के विभिन्न घटकों और कुछ हार्मोन, अमीनो एसिड और ओमेगा थ्री जैसी फैटी एसिड पर निर्भर करता है। आलू ने अब तक जो भी हमने बताई आपको जानकारियाँ ऊपर, उन सभी ज़रूरतों को पूरा करती है। आलू कार्बोहाइड्रेट में उच्च होते हैं, रक्त में ग्लूकोज के अच्छे स्तर को बनाए रखते हैं। यह मस्तिष्क के थकावट को रोकता है और आपके संज्ञानात्मक गतिविधि और प्रदर्शन को उच्च रखता है। मस्तिष्क को ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, जो रक्त में हीमोग्लोबिन के द्वारा मस्तिष्क में भेजी जाती है। आलू में मौजूद विटामिन और खनिज मस्तिष्क के कार्य को सकारात्मक रूप से प्रभावित करते हैं, जिनमें फास्फोरस, जस्ता और विटामिन बी शामिल हैं। इसके साथ साथ आलू हृदय के लिए भी बेहद लाभकारी होता है। जी हाँ, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, सी, खनिज और खुराक के अलावा आलू में कैरोटिनोइड्स यानी कि ल्यूटीन, जैक्सेथिन नामक कुछ एक पदार्थ होते हैं। कैरोटीन हृदय स्वास्थ्य और अन्य आंतरिक अंगों के कामकाज के लिए फायदेमंद होते हैं। लेकिन आलू खून में ग्लूकोज के स्तर को बढ़ाता है और इसकी अधिक खपत मोटापे का कारण बन सकती है, जिससे आपके दिल पर दबाव पड़ता है। इसीलिए आपको सावधान रहना चाहिए कि आप स्वास्थ्य लाभ के लिए कितनी बार आलू का प्रयोग कर रहे हैं।
आलू का उपयोग किडनी के स्टोन में भी लाभकारी होता है। जी हाँ, किडनी स्टोन मुख्य रूप से रक्त में यूरिक एसिड के स्तर में वृद्धि के कारण होती है। ऐसे मामलों में प्रोटीन में उच्च खाद्य पदार्थों से बचा जाना चाहिए, विशेष रूप से मांस, टर्की, चिरांट, मछली, अंडे और दूध, साथ ही साथ पालक, कच्चे केले, काले चने और कुछ बीन्स यूरिक एसिड के स्तर को काफ़ी बढ़ाते हैं। आलू दोनों लोहे और कैल्शियम में समृद्ध होते हैं, जो कि गुर्दे की पथरी के एक निवारक उपाय के रूप में फिट नहीं होते हैं, लेकिन इनमें मैग्नीशियम भी होता है, जो गुर्दे और अन्य ऊतकों में कैल्शियम के जमाव को रोकता है, जिससे साबित होता है कि यह गुर्दे की पथरी के उपचार के लिए फायदेमंद होता है। पोटैटो के फायदे हैं दस्त को रोकने में उपयोगी। जी हाँ, आलू दस्त से पीड़ित लोगों के लिए एक ऊर्जा युक्त आहार का एक उत्कृष्ट घटक है, क्योंकि यह पचाने में आसान होते हैं। हालाँकि कई बार अधिक आलू खाना दस्त का कारण भी हो सकता है। तो ये तो था आज हमने जो बताया अभी तक वो आलू का फ़ायदा। लेकिन आइए अब इसके साथ साथ कुछ एक इसके नुकसानों के भी बारे में जानते हैं, क्योंकि जब आप अत्यधिक मात्रा में इसका सेवन करते हैं तो आपको नुकसान हो सकता है, या फिर कुछ एक ऐसी बीमारियां होती हैं जिनमें इसका सेवन नहीं करना चाहिए। ख़राब या सड़े हुए आलू नहीं खाना चाहिए, क्योंकि ये शरीर में जहरीला प्रभाव डाल सकते हैं। आलू के पत्ते और ग्रीन आलू अक्सर जहरीले होते हैं, क्योंकि उनमें सोलनिन, चेकोनिन और आर्सेनिक जैसे अल्कालाइड होते हैं। उन रसायनों की अधिक मात्रा घातक साबित हो सकती है। इसके अलावा आलू का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 80 से ऊपर बहुत अधिक है, इसीलिए जो लोग मोटापे से ग्रस्त हैं, वजन कम करने की कोशिश कर रहे हैं या मधुमेह वालों को आलू के सेवन से बचना चाहिए। आलू को बड़ी मात्रा में खाने से रक्त शर्करा का असंतुलन, भूख पर नियंत्रण, टाइप टू मधुमेह जैसी जटिलताएं बढ़ जाती हैं। क्या एक गर्भवती महिला के लिए आलू खाना अच्छा होता है? यह ज्ञात हो कि तले हुए आलू में सोलानिन की मात्रा कम होती है और इसीलिए आप इसे खा सकती हैं, लेकिन कच्चे आलू के सेवन से आपको बचना चाहिए। यदि आलू आपके रक्त शर्करा के स्तर को ऑफसेट करते हैं तो आपको भोजन के बीच में भूख बढ़ने का अनुभव हो सकता है, जिससे ज़्यादा पेट और वजन बढ़ सकता है। मक्खन, पनीर, बेकन और क्रीम जैसे लोकप्रिय उच्च वसा वाले टॉपिंग के साथ आलू को बनाना आपके आहार में वसा और कैलोरी की वृद्धि करेगा, जो वजन बढ़ाने में भी योगदान दे सकता है। फाइबर आलू और आलू के चिप्स वसा और कैलोरी में समृद्ध होते हैं।
पाचन के दौरान चावल के अलावा सभी स्टार्च गैस को प्रोत्साहित करते हैं। वैसे खाद्य पदार्थ लोगों के गैस के लक्षणों को अलग अलग तरह से प्रभावित करते हैं, लेकिन आलू गैस गैस का दर्द और ब्लोटिंग को ट्रिगर कर सकता है। उच्च वसा वाले आलू के व्यंजन खाने से आलू का अधिक सेवन करना या बहुत जल्दी जल्दी खाने से इसी तरह के प्रभाव हो सकते हैं। हालांकि यह अभी तक साबित नहीं हुआ है, लेकिन कुछ लोग मानते हैं कि नेटसाइड सब्जियां जिनमें टमाटर, मिर्च और सफ़ेद आलू इत्यादि सूजन और जोड़ों के दर्द को ट्रिगर कर सकती हैं, इसीलिए इनके सेवन से बचना चाहिए। तो दोस्तों, देखा आप सभी ने, आज हमने आप सभी को बताया आलू खाने के फ़ायदे और नुकसान के बारे में, क्योंकि आलू तो हम लगभग हर रोज़ यूज करते हैं और बच्चों से लेकर के बड़ों तक को आलू पसंद होता है, इसीलिए इसके संबंध में जानकारी रखना बेहद ज़रूरी है। इसीलिए हमने फ़ायदे के साथ साथ आप सभी को इसके नुकसान के भी बारे में बताया, इससे भी अवगत कराए ताकि आप अपने आप को सुरक्षित और स्वस्थ रख सकें। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।